जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, यदि आप BCA करने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। साथियों, BCA आज के डेट में एक बहुत ही पॉपुलर कोर्स है, लेकिन कोर्स के साथ साथ आपको सही कॉलेज का चुनाव करना बहुत जरूरी है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि BCA आपको कहां से करना चाहिए, कहां से नहीं करना चाहिए। तो आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके की इंफॉर्मेशन वीडियो लाता रहता हूं। तो साथियों, BCA यानी कि बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, यदि आपको आज की डेट में कंप्यूटर की फील्ड में अपना करियर बनाना है तो आप बीटेक सीएस से कर सकते हैं, या फिर उसका अल्टरनेट है आप क्या कर सकते हैं, BCA कर सकते हैं। BCA आज की डेट में बहुत ही पॉपुलर कोर्स है। यदि आप किसी अच्छे कॉलेज यूनिवर्सिटी से कर लेते हैं तो आपको एक अच्छा पैकेज पे जॉब मिल जाती है। लेकिन आपको ध्यान किन किन बातों रखना है उसके बारे में बात करते हैं। साथियों, आज की डेट में जो कॉलेजेस हैं BCA के बहुत ज्यादा कॉलेज हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटियों की कोई लिमिट नहीं है, आपके पास में बहुत सारे कॉलेज मिल जाएंगे। लेकिन कॉलेज सेलेक्ट करने से पहले आपको दो से तीन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज है साथियों, उस कॉलेज का एफिलिएशन, यानी कि वो जो कॉलेज है, जिस भी कॉलेज से आप कर रहे हैं या फिर जिस भी यूनिवर्सिटी से आप कर रहे हैं, उस यूनिवर्सिटी के पास अप्रूवल है या फिर नहीं है। क्योंकि अब जो BCA है टेक्निकल कोर्सेज को और जो बिजनेस मैनेजमेंट के कोर्सेज हैं उन सबको एआईसीटीई के अंतर्गत ला दिया गया है। पहले ये यूजीसी के अंतर्गत चलते थे और आपका जो स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है वहां से कॉलेज की अगर मान्यता है तो वो हो जाता था। लेकिन अब 2024-25 से क्या कर दिया गया है, इन कोर्सेज को चलाने के लिए जो कॉलेज को एआईसीटीई से अप्रूवल लेना पड़ेगा। तो अब आप जब भी एडमिशन लें तो उससे पहले उस कॉलेज का अप्रूवल जरूर चेक कर लें। अब बात करते हैं साथियों दूसरी बड़ी बात की। तो साथियों दूसरी चीज है उस कॉलेज का एकेडमिक कैसा है, यहाँ यानी कि वहां पर पढ़ाई कैसी हो रही है, वहां पर आपको क्या-क्या चीजें सिखाई जा रही हैं, क्या-क्या टेक्नोलॉजी पर वर्क किया जा रहा है, वहां पर कहीं आपको जो पुराने कंसेप्ट हैं उन्हीं पर तो वर्क नहीं हो रहा है। तो आपको एकेडमिक देखना है कि वहां का एकेडमिक कैसा है। यदि एकेडमिक सही नहीं है, आपको पुराने ही कोर्स कंटेंट को पढ़ाया जा रहा है, पुरानी चीजों को पढ़ाया जा रहा है, कोई सर्टिफिकेशन कोर्स या कुछ एक्स्ट्रा चीजें नहीं कराई जा रही हैं, तो फिर BCA करने का वहां से कोई फायदा नहीं है, फिर आपको जॉब नहीं मिलने वाली है। डिग्री से आपको जॉब नहीं मिलेगी, ध्यान रखिएगा। बात करते हैं साथियों तीसरी मोस्ट इंपोर्टेंट बात की, वो है साथियों आपका प्लेसमेंट। जिस भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी से आप करें, उस कॉलेज यूनिवर्सिटी का लास्ट ईयर का, लास्ट थ्री ईयर का कम से कम आप प्लेसमेंट देखिएगा कि वहां का लास्ट थ्री ईयर का जो प्लेसमेंट है वो कैसा रहा है। सिर्फ हाईएस्ट पैकेज मत देखिएगा, वहां का जो लोएस्ट पैकेज क्या रहा है, वहां का एवरेज पैकेज क्या रहा है, ये सब सारी चीजें जरूर देखिएगा, तभी आप कॉलेज और यूनिवर्सिटी का चुनाव कीजिएगा। और साथियों एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज और आपके साथ शेयर करनी थी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया हुआ है Saksham Scholarship के नाम से। हर साल सक्षम एजुकेशन हजारों बच्चों को स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है। तो यदि आपको भी किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना है तो वहां पर जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आपको कंफर्म हो जाए कि आपको कितनी स्कॉलरशिप मिल सकती है।
तो साथियों ऑलमोस्ट मैंने सब सारी चीजें आपको क्लियर कर दी हैं BCA को लेकर। यदि अभी भी आपको कोई डाउट या क्वेश्चन रह गया है या किसी कॉलेज के बारे में जानना है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं जितने जल्द से जल्द होगा उसका आंसर या उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए साथियों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो इस तरह की इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।